नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सतीश और आपका बहुत बहुत स्वागत है एक और नए वीडियो में। तो फ्रेंड्स, आज हम unboxing एंड review करने वाले हैं T800 ultra 2 smart watch की। तो आज के इस वीडियो में इसके सारे फीचर्स मैं आपको बताने वाला हूं कि क्या क्या फीचर्स हमको Ultra 2 में देखने के लिए मिल जाते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। बॉक्स को ओपन करें फ्रेंड्स तो हमारे सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने के लिए आता है। तो यहाँ पे हमको स्ट्रिप मिल जाता है, वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट देखने के लिए आपको मिल जाएगा, तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। और फाइनली हमारा ये स्मार्ट वॉच है, तो कुछ इस तरीके से देखने के लिए हमको इधर मिल जाता है। तो यहाँ पे इसको रख देते हैं साइड में, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए हमारा ये स्मार्ट वॉच है, तो कुछ इस तरीके से आपको ये शो हो जाएगा। calling फीचर आप इसमें यूज कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पे आपको माइक मिल जाता है और calling फीचर इसमें आता है, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पे आपको स्पीकर देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे आपको जो स्पोर्ट मोड के लिए बटन देखने के लिए मिल जाएगा। 3 बटन है इसमें, तीनों ही वर्किंग है, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। सेंसर्स की बात करूँ तो फेक सेंसर दिया गया है यहाँ पे आपको। सेंसर पे आपको बिल्कुल भी भरोसा नहीं करना है, ठीक है फ्रेंड्स। कुछ इस तरीके से आपको ये देखने के लिए मिल जाता है। ऑन करेंगे फ्रेंड्स तो ये हाई वॉच प्रो यहाँ पे हमको लिख के आया था, एक बार मैंने इसको ऑन किया था तो ये हाई वॉच प्रो की तरफ से आता है, तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। हाई वॉच प्रो ऐप से आसानी से ये कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो हाई वॉच प्रो में जो है यहाँ पे 12 आवर्स में टाइम करने का फीचर्स नहीं मिलता है, ठीक है। तो इसमें भी आपको 12 आवर्स में टाइम नहीं कर पाएंगे आप, ठीक है। यहाँ पे आपको 24 आवर्स में ही रखना पड़ेगा। इसमें ये नेगेटिव पॉइंट आपको देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स फीचर्स की बात करें तो कुछ इस तरीके से आपके सामने फीचर्स शो हो जाएंगे। यहाँ पे wallpaper को आप चेंज कर पाएंगे कुछ इस तरीके से घुमा के, ठीक है। आपको कोई प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं आएगी। उसके बाद ऊपर से स्क्रॉल करने पे यहाँ पे मैसेज नोटिफिकेशन ऐप से कनेक्ट करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं साइड से आपको स्प्लिट स्क्रीन का ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। और इसमें डायनेमिक आइलैंड भी देखने के लिए मिल जाता है, जो ऊपर शो करेगा उसको ऑन करना पड़ेगा सेटिंग में जाके, मैं आपको दिखा देता हूँ। इधर से आप इसकी एक्टिविटीज चेक कर सकते हैं, हार्ट रेट, बीपी मॉनिटरिंग, यहाँ पे वेदर रिपोर्ट, म्यूजिक को कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये फीचर आपको मिल जाते हैं। नीचे से स्क्रॉल करने पे यहाँ पे आपको कुछ ऐप्स देखने के लिए मिल जाएंगे जो आपने रिसेंटली यूज़ किया होगा, ठीक है। यहाँ पे कुछ इस तरीके से यहाँ पे आपका दिन और डेट भी यहाँ पे लिख के आ रहा है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये फीचर इसमें नया जोड़ा गया है। आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पे पैनल यहाँ पे कैसे खुल के आएगा, तो यहाँ पे एक बार इसको क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे देखिए जो ये पैनल है वो खुल के आ जाता है, जिसमें आपकी बैटरी यहाँ पे शो करती है। यहाँ से calling फीचर को आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। देखिए ऑडियो ब्लूटूथ मोड यहाँ पे आपको मिल जाता है, ठीक है। तो यहाँ से आप इसको यूज कर सकते हैं। उसके बाद मेनू स्टाइल की बात करें तो यहाँ पे 5 तरीके के मेनू स्टाइल हमको देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। फ्लाइट मोड का फीचर, DND का फीचर, म्यूजिक कंट्रोल और टॉर्च यहाँ पे हमको देखने के लिए मिल जाता है। आपका स्मार्ट वॉच कनेक्ट है कि नहीं यहाँ पे शो हो जाएगा, क्रॉस का निशाना भी आ रहा है, अगर कनेक्ट होगा तो ये हट जाएगा। तो ये फीचर इसमें देखने के लिए आपको मिल जाते हैं। इस बटन से आप जो खोलना चाहे यहाँ पे खोल सकते हैं। इसका फीचर आपको सेटिंग में मिल जाता है। यहाँ पे देखिए साइड की सेटिंग आपको मिल जाती है। यहाँ पे क्लिक करके आप जो सेलेक्ट कर लीजिएगा तो साइड की से वही खुलेगा। जैसे मैंने अभी स्पॉट्स को सिलेक्ट कर लिया है तो यहाँ पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे देखिए स्पॉट्स ही खुल रहा है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आपको ये फीचर देखने के लिए मिल जाते हैं, ठीक है फ्रेंड्स।
अब देखिए यहाँ पे एक बार इसको क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो मेनू है हमारा खुल जाएगा और डबल क्लिक करने से ये कुछ इस तरीके से चेंज होता है, आप देख सकते हैं, ठीक है। या फिर आप चेंज करना चाहते हैं इसको तो यहाँ से भी आप इसको चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे आपको जो स्टाइल मिल जाती है इस पर क्लिक करके, और यहाँ पे 5 तरीके की मेनू स्टाइल मिल जाती है, तो आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके से आप इसको चेंज कर पाएंगे, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है फ्रेंड्स। अब इसके फीचर्स के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। उसके बाद फ्रेंड्स मैं इसको कनेक्ट करूँगा डायरेक्ट ब्लूटूथ से और देखेंगे कि हमारा स्पीकर कैसा काम कर रहा है, कॉलिंग फीचर वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। उससे पहले यहाँ पे आप देख लीजिए इसके फीचर्स। तो फीचर्स की बात करें फ्रेंड्स तो यहाँ पे हमको सबसे पहले डायलर मिल जाता है, तो यहाँ पे आप कॉलिंग फीचर को यूज कर पाएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद यहाँ पे फोन बुक मिल जाता है, तो कॉन्टैक्ट सेव कीजिएगा ऐप से कनेक्ट करने के बाद, तो आप इसको यूज कर सकते हैं। हार्ट रेट यहाँ पे आपको मिल जाता है, हेल्थ यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है, ECG, sports, तो ये सारे सेंसर रिलेटेड जो फीचर है वो बिल्कुल फेक है, सारे फेक है इसमें, ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि सेंसर इसका फेक है तो इस पर थोड़ा सा भी विश्वास हमको नहीं करना है। कैमरे का फीचर हमको मिल जाता है, तो ऐप से कनेक्ट करने के बाद इसको यूज कर सकते हैं। यहाँ पे म्यूजिक को भी आप कंट्रोल कर पाएंगे ब्लूटूथ से कनेक्ट करने के बाद, रीसेट कर सकते हैं। वेदर का फीचर आपको इसमें मिल जाता है, तो कनेक्ट करने के बाद वेदर आप यहाँ पे देख पाएंगे, फ़ोन के हिसाब से यहाँ पे बता देगा। लुकिंग फॉर का फीचर मिल जाता है। लुकिंग फॉर का क्या होता है कि फ्रेंड्स आप अपने स्मार्ट वॉच से फ़ोन को और फ़ोन से स्मार्ट वॉच को ढूंढ सकते हैं, कनेक्ट रहेगा तब ऐप से, ठीक है। उसके बाद स्लीप मॉनिटरिंग आपको यहाँ पे मिल जाती है, मेनू स्टाइल आपको यहाँ पे मिल जाती है, तो यहाँ पे 5 तरीके का देखिए कुछ इस तरीके से शो कर रहा है जो मैंने आपको बता दिया है। उसके बाद यहाँ पे मैसेज मिल जाता है, तो मैसेज आप देख सकते हैं, कोई पर्सनल मैसेज आएगा, कनेक्ट करने के बाद ये सब शो करेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे स्टॉप वॉच आपको मिल जाता है, तो आप इसको यूज कर सकते हैं, अच्छे तरीके से वर्क करता है, कोई दिक्कत नहीं आएगी। QR code मिल जाता है ऐप को डाउनलोड करने के लिए। उसके बाद मोड की सेटिंग यहाँ पे मिल जाती है, तो मोड पे हम क्लिक करेंगे तो सबसे पहले हमको यहाँ पे जनरल सेटिंग देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो अबाउट में आप देख सकते हैं आपके स्मार्ट वॉच का नाम, लैंग्वेज यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद टाइम सेट कर सकते हैं, डेट सेट कर सकते हैं। यहाँ पे बैक टू डायल का जो फीचर है वो आप यूज कर सकते हैं कि कितने देर में हमारा बैक हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे 1 मिनट या फिर फॉर एवर यहाँ पे आप इसको कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे मिल जाती है पावर डाउन का ऑप्शन, तो यहाँ से आप अपने स्मार्ट वॉच को ऑफ भी कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे डिस्प्ले एंड ब्राइट स्क्रीन का फीचर आपको मिल जाता है, तो यहाँ से आप ब्राइटनेस को घटा बढ़ा सकते हैं कुछ इस तरीके से, ठीक है फ्रेंड्स, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। उसके बाद यहाँ पे राइज LED on का फीचर आपको मिल जाता है, तो इसको ऑन कर दीजिएगा तो बटन दबाने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। लाइट जब जाएगी तो अपने आप कुछ इस तरीके से लाइट आ जाती है, तो ये feature raise to walk, raise LED on का फीचर आपको इसमें मिल जाता है। स्क्रीन टाइमिंग का यहाँ पे आपको फीचर मिल जाता है, तो यहाँ पे हम 5 सेकंड कर देते हैं और मैं आपको दिखा देता हूँ कि कैसे यहाँ पे लाइट आएगी अपने आप, ठीक है। क्योंकि हम राइज LED on यहाँ पे कर चुके हैं तो बटन नहीं दबाऊंगा फिर भी यहाँ पे लाइट अपने आप आ जाएगी, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी कुछ इस तरीके से, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये फीचर इसमें आपको मिल जाता है, इसको आप आसानी से यूज कर पाएंगे, बटन दबाने की आपको कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
अब यहाँ पे फिर से हम मोड पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए स्प्लिट स्क्रीन मोड का फीचर आपको मिल जाता है। साइड से जो स्क्रीन छोटा सा खुल रहा है उसको यहाँ से आप ऑन ऑफ कर सकते हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। तो यहाँ पे हम एक बार स्क्रीन टाइमिंग को 1 मिनट कर देते हैं ताकि बार बार यहाँ पे स्क्रीन बंद ना हो। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे साइड की सेटिंग मिल जाती है, ठीक है। तो ये साइड की से आप क्या खोलना चाहते हैं यहाँ से आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं और जो खोलना चाहते हैं आप इसको यहाँ पे लगा सकते हैं। तो मैं इसको मोड पे कर लेता हूँ फिर से, क्योंकि सेटिंग्स बार बार यहाँ पे जाके खोलनी पड़ती है साइड की का, ठीक है। उसके बाद यहाँ हमको सीरी का फीचर मिल जाता है, तो कनेक्ट करने के बाद सीरी को आप यूज कर पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे कवर the screen का फीचर हमको मिल जाता है। डायनेमिक आइसलैंड आपको यहाँ पे मिल जाता है। यहाँ पे इसको ऑन कर दीजिएगा तो यहाँ पे आपका जो मैसेज है डायनेमिक आइसलैंड का वो शो करने लग जाएगा, तो आपको कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं आने वाली है। कुछ इस तरीके से यहाँ पे ये शो करता है, ठीक है फ्रेंड्स। अब आगे सेटिंग की बात करें फ्रेंड्स तो हमको यहाँ पे गेम मिल जाता है। तो यहाँ पे एक ही तरीके का गेम आपको मिलता है जो कि स्नेक है। तो कुछ इस तरीके से आप इसको खेल सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। तो आप इसको खेल सकते हैं और इसको यूज कर सकते हैं। एक ही तरीके का गेम मिलेगा जो कि बहुत ही अच्छा नहीं है। उसके बाद कैलेंडर आपको मिल जाता है, तो अच्छी तरीके से वर्क करता है, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। कैलकुलेटर भी इसका अच्छे से वर्क करता है फ्रेंड्स, आपको कोई प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं आने वाली है। उसके बाद और यहाँ पे सेटिंग आपको देखने के लिए नहीं मिलती है, यही सारी सेटिंग्स है जो इसमें देखने के लिए मिलती है, ठीक है। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आ रही होगी। वीडियो अगर पसंद आ रही है तो लाइक कर दीजिए। एक बार मैं इसको फ़ोन से कनेक्ट करूँगा ताकि अब मैं आपको इसकी साउंड सुना सकूँ और बता सकूँ कि कैसे इसको कनेक्ट कर सकते हैं आप फ़ोन से, ठीक है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे ब्लूटूथ को ऑन कर लेना है। ब्लूटूथ को ऑन कीजिएगा तो यहाँ पे अवेलेबल डिवाइस में आपका स्मार्ट वॉच शो हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो आपको क्या करना है कि इसको दबा के सबसे पहले यहाँ पे calling फीचर को ऑन कर लीजिएगा। अगर यहाँ पे ऑफ पे क्लिक रहेगा तो कनेक्ट नहीं होगा, सर्च में आ जाएगा फिर भी कनेक्ट नहीं होगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है, यहाँ पे पोर्टेबल मोड या फिर इंटेलिजेंट मोड यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। दोनों में से कोई सिलेक्ट कर लीजिएगा तो कनेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए दो तरीके से ये कनेक्ट होता है, एक तो ऐप से कनेक्ट हो जाएगा, दूसरा डायरेक्ट ब्लूटूथ के साथ कनेक्ट हो जाएगा। तो दोनों ही ऑप्शन यहाँ पे शो कर रहा है। तो ये वाली जो ऑप्शन है वो ऐप वाली है, तो इसको कनेक्ट नहीं करना है। यहाँ पे हेडफोन का जो लोगो दिख रहा है उस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको पेयर का ऑप्शन आ जाएगा आपके फ़ोन में, तो आपको पेयर कर लेना है, ठीक है फ्रेंड्स। अब यहाँ पे हमारा जो स्मार्ट वॉच है वो कनेक्ट हो चुका है। अब यहाँ पे कोई भी वीडियो चलाएंगे या फिर calling फीचर को आप यूज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। साउंड जो है आपके स्मार्ट वॉच में आएगी। तो सबसे पहले हम यहाँ पे calling फीचर को ही ट्राई करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो एक बार हम मेनू खोल लेते हैं, उसके बाद डायलर पे क्लिक करेंगे, 1 2 3 पे हम यहाँ पे कॉल करके ट्राई करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो देखिए हमारी calling यहाँ पे स्टार्ट हो गई है।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे साउंड हमको ज़्यादा देखने के लिए नहीं मिलती है, साउंड इसका मीडियम है, कम भी नहीं है और ज़्यादा भी नहीं है। थोड़ा सा यहाँ पे आपको प्रॉब्लम साउंड में आ सकती है, ठीक है फ्रेंड्स। साउंड को आप घटा बढ़ा सकते हैं, कॉल को यहीं से आप काट भी सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। अब यहाँ पे एक और प्रॉब्लम मैं आपको बता देना चाहता हूँ। यहाँ पे फ्रेंड्स अगर आप यहाँ पे यूज़ करते हैं अपने स्मार्ट वॉच को और वीडियो देखते हैं यूट्यूब पे, फेसबुक के, या फिर कोई सा भी वीडियो देखते हैं आप, तो साउंड जो है आपको स्मार्ट वॉच में ही आएगी, ठीक है। अगर जब तक आप कनेक्ट रखिएगा साउंड स्मार्ट वॉच में ही आएगी, क्योंकि यहाँ पे जो फीचर है वो वर्क नहीं कर रहा है अच्छे तरीके से। सबसे पहले मैं यहाँ पे वीडियो चला के मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे वीडियो चल रहा है हमारा, एक बार साउंड को फुल कर लेते हैं ताकि यहाँ पे साउंड आ सके। तो यहाँ पे फ्रेंड्स साउंड स्मार्ट वॉच में ही आएगी जब तक कनेक्ट रहेगा, क्योंकि यहाँ पे जो फीचर है हमारा, यहाँ पे सेटिंग पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे ऑडियो को जब हम ऑफ करने जाएंगे, अगर आप चाहते हैं कि calling फीचर को यूज कर पाएँ और ऑडियो हमारे स्मार्ट वॉच में ना आए, तो ऐसा नहीं होता है। ऑडियो को ऑफ करते हैं तो calling भी आपका ऑफ हो जाता है, आपका स्मार्ट वॉच डिस्कनेक्ट हो जाता है। तो ये प्रॉब्लम आपको इसमें देखने के लिए मिलेगी। तो ओवरऑल देखें तो स्मार्ट वॉच कोई बहुत ही अच्छा नहीं है, कोई ज़्यादा यहाँ पे चेंजेस भी नहीं किए गए हैं। अल्ट्रा 8 की तरह है। अगर ये 200-300 में आपको मिलती है तो ज़रूर ले लीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।